एक बात का हमेशा विशेष ध्यान रखना, आपका लैपटॉप का प्राइस क्या है, आपका फैमिली बैकग्राउंड क्या है, आपका बैंक बैलेंस क्या है एज अ स्टूडेंट, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितना बड़ा फोड़ने वाले हो अपने कॉलेज के चार सालों के अंदर। So hi everyone, this is Aman भैया। आज का प्रश्न कि भाई कौन सा लैपटॉप हमें परचेज करना चाहिए फॉर our colleges. काफ़ी बच्चों की अभी शुरुआत होने वाला है फर्स्ट ईयर का, और ऐसे में प्रश्न ये आता है कि भाई एक ऐसा लैपटॉप बता दो जो कि अच्छे प्राइस पे आए, मेरे चार से पाँच साल चल जाए, क्योंकि सबकी डिग्री किसी की तीन साल की, चार की, किसी की पाँच साल की भी डिग्री है। और ऐसे में हमारा जब कॉलेज के अंदर गए थे तो एक अच्छा पर्सनल एक्सपीरियंस ये रहा कि हमने जितने भी बॉयज़ हॉस्टल के अंदर तीन सौ चार सौ हम बच्चे थे, तो हम सब एक दूसरे का लैपटॉप हमने देखा है कि भाई फर्स्ट ईयर में क्या स्थिति थी, सेकंड ईयर में लैपटॉप्स की क्या स्थिति थी, थर्ड ईयर में कौन सा जिंदा लैपटॉप बच गया था, फोर्थ ईयर में किसके पुर्जे चल रहे थे। तो आज इस पूरे वीडियो के दौरान मैं आपको एक लिस्ट भी दूंगा, क्योंकि प्राइस एक बड़ा सेंसिटिव है यहाँ पे कि less than thirty thousand, less than forty thousand, less than fifty thousand, less than sixty thousand, less than seventy thousand, सत्तर हज़ार से ऊपर हमने तीन चार तीन चार मॉडल्स आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। वो लिस्ट आपको समझ में आ जाएगी, आप में से ऑलरेडी सारे बच्चे काफ़ी अवेयर होते हैं कि आजकल लैपटॉप्स कैसे वर्क करते हैं, पर फिर भी मैं कुछ इनपुट्स दूंगा जो कि आपको काफ़ी हेल्प करेंगे। और लैपटॉप पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट डिसीजन होता है, क्योंकि इसके साथ आपको अब अगले चार साल बिताने हैं, और कोडर्स के लिए तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और वो सारे बच्चे जो क्रिएटिव फील्ड में हैं, एडिटिंग, एनिमेशन या एटलीस्ट एक्सप्लोर करना चाहते हैं, या किसी की बहुत जेनरिक नीड भी है कि भाई मैं बहुत सारे मेरे टैब एक साथ चलते रहने चाहिए, दिक्कत नहीं आनी चाहिए, और फर्स्ट ईयर से फोर्थ ईयर तक साथ बना रहे। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले अगर आप एक मोबाइल भी परचेज करते हो कॉलेज जाके और एक लैपटॉप भी परचेज करते हो, तो अपने लैपटॉप को आपको ज़्यादा वेटेज देनी है। अगर आपके पास बजट इशू है और आप इक्वली उसको डिस्ट्रीब्यूट करना चाहते हो तो लैपटॉप के ऊपर ज़्यादा स्पेंड करना, मोबाइल पे फिर भी आप थोड़ा सा सैक्रिफाइस कर सकते हो, स्पेशली अगर आप एक बीटेक बीसीए स्टूडेंट हो या एक ऐसे स्टूडेंट हो जिसकी कॉलेज लाइफ के अंदर लैपटॉप्स का एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है, काफ़ी यूज़ आप उन्हें करोगे। सेकेंड चीज़ कि लैपटॉप्स, मैंने हमारा पर्सनल एक्सपीरियंस जब हम हॉस्टल में थे तो ये था कि जो विंडोज़ के लैपटॉप हैं उनकी ऑन एवरेज चार एक साल के करीबन, जैसे अलग अलग जो ब्रांड्स हो गए, चार साल के करीबन ये टिक पाते हैं। अगर आप कम यूज़ करोगे तो हो सकता है पाँच साल भी कर लें, पर कॉलेज स्टूडेंट बहुत फ्रीक्वेंट यूज़ करते हैं, सुबह उठते शाम कॉलेज के अंदर बाहर लाइब्रेरी हर जगह लैपटॉप यूज़ होता है। तो चार साल मंथ्स में अगर आप देखोगे तो 48 मंथ्स। अब मैं चाहता हूँ आपका जो भी लैपटॉप है उसकी आप प्राइसिंग पर मंथ में निकाल लो कि मान लो अगर एक लैपटॉप 48,000 का है और हम करीबन चार साल को ही टारगेट कर रहे हैं तो महीने का एक हज़ार रुपये उसकी कॉस्टिंग हो गई। मैकबुक्स मैंने पर्सनली देखे पाँच से छः साल तक कोई दिक्कत नहीं देते। मेरा पर्सनल लैपटॉप जो था first around fifty five thousand rupees का वो आया था, उस टाइम सस्ते आते थे, और करीबन सात साल तक वो चला, अभी भी चलता है, बस अब हम उसको यूज़ नहीं कर रहे। तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग ड्यूरेबिलिटी आ जाती है। तो अगर पाँच से छः साल भी आप देखोगे तो मंथ्स कितने हो गए, sixty months to seventy two months हो गए। तो अगर आप प्राइसिंग उस हिसाब से देखोगे तो वो हज़ार बारह सौ तेरह सौ रुपये, इस चौदह सौ मैक्स अगर आप स्पेक्स ज़्यादा ले लो तो, ठीक है। तो उस हिसाब से हम एंगल से चीज़ों को देख रहे होंगे। और इसमें यार आपको अपनी पॉकेट का भी ध्यान रखना है। अगर आपको बजट अलाउ नहीं करता है तो बिल्कुल भी आपको ये नहीं सोचना कि यार अब मेरे को शायद अच्छी जॉब नहीं मिलेगी, ऐसा कुछ नहीं होता। मतलब श्रद्धा मैम का चौबीस पच्चीस हज़ार का लैपटॉप था और उन्होंने बढ़िया अपनी कंपनी अच्छी क्रैक कर दी, ठीक है। तो वो तो आपके ऊपर है कि आप उस लैपटॉप को कितने अच्छे तरीके से यूटिलाइज करते हो। हाँ, आपको अलाउ करती है पॉकेट तो आप डेफिनेटली देख सकते हो। और इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमने एक मेहनत करके एक शीट बनाई है, laptops under thirty thousand, laptops under forty thousand, laptops under fifty thousand, laptops under seventy thousand, above seventy thousand, जो हमें लगा कि यार आप लोगों के लिए ठीक हो सकती है। इसका आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी मिल जाएगा। अब जिन बच्चों को नहीं पता कि लैपटॉप्स के अंदर कंपोनेंट क्या होते हैं, ऑल्दो हमने सारी चीज़ें इस लिस्ट के अंदर बता रखी हैं। एक तो यार आपको रैम का ध्यान रखना है। रैम आपका अलाउ करता है कि आप कितनी सारी चीज़ें, कितने सारे टैब्स एक साथ खोल पाते हो। तो जितनी ज़्यादा रैम होती है उतनी अच्छी होती है। बेयर मिनिमम आपके पास आठ जी बी आज के दिन होनी चाहिए, राइट। अगर सोलह जी बी है तो वेल एंड गुड। मैकबुक्स के अंदर आठ जी बी भी सफिशेंट होती है। फिर नेक्स्ट चीज़ होती है कि आपकी हार्ड डिस्क। अब हार्ड डिस्क में मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप एस एस डीज़ के साथ ही जाना, क्योंकि एस एस डीज़ फास्ट होती हैं। तो कई बार जो आप अपना लैपटॉप स्लीप पे लगा देते हो, फिर एकदम से कहीं ज़रूरत पड़ती है चलते चलते या कहीं ऑफ, तो आप एकदम से उसे खोलोगे तो वो जल्दी उठता है और फास्ट भी होती है, आपको रीड एंड राइट भी जल्दी फास्ट हो रहे होंगे। तो एस एस डी में अगर आपके पास टू फिफ्टी सिक्स जी बी है तो वेल एंड गुड, पाँच सौ बारह है तो और भी बढ़िया, राइट। और इनफैक्ट जब काफ़ी मैकबुक्स हम पहले आते थे तो वहाँ पे तो एक सौ अट्ठाईस जी बी भी होती थी, तो उनसे भी काम चल जाता था। तो एस एस डी में चाहे टू फिफ्टी सिक्स और अबव है वो आपका काम चल जाएगा। नेक्स्ट होता है यार कि आपका प्रोसेसर एंड आपका ग्राफिक कार्ड। अब प्रोसेसर ग्राफिक कार्ड बड़े इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि जो भी सारी चीज़ें रन कर रहे होते हैं सारी प्रोसेसिंग इन्हीं के ऊपर हो रही होती है। तो अगर आप इंटेल यूज़ कर रहे हो तो आई फाइव एक अच्छा ऑप्शन है, आई फाइव एंड अबव बढ़िया काम करेंगे, राइट। अगर आपका बजट कम है तो कोई बात नहीं, हमने कुछ अच्छे ऑप्शन यहाँ पे दे रखे हैं। सिमिलरली राइजन होता है, राइजन में राइजन फाइव अगर आपके पास है तो आपके अच्छे सारे काम निपट जाने चाहिए। फिर भी राइजन थ्री के हमने कुछ अच्छे ऑप्शन इस लिस्ट के अंदर दे रखे हैं जो डिस्कस करेंगे। और इसी प्रकार से ग्राफिक कार्ड भी थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, स्पेशली अगर आप वीडियो एडिटिंग इस तरह के काम करना चाहते हैं या कोडिंग के अंदर भी आप जैसे एंड्रॉयड स्टूडियो वगैरह इनके ऊपर काम करते हो तो एक ठीक प्रोसेसिंग पावर और जीपीयू वगैरह हो तो काम चल जाता है। एक स्वीट स्पॉट अगर आप मुझसे पूछना चाहोगे जहाँ पे लैपटॉप्स में आपको ठीक ठाक स्पेक्स मिल जाएंगे तो वो होगा आपका laptops under the range of fifty thousand. Under fifty thousand में आपको मीठे मीठे सारे स्पेक्स थोड़े थोड़े ऐसे मिल जाएंगे कि आपका कोई भी काम रुके नहीं, ठीक है। और अगर आपका बजट कोई कंस्ट्रेंट नहीं है तो आप डेफिनेटली फिर उससे ऊपर जा सकते हो, राइट। और उधर मेरे को उस रेंज के अंदर अगर आपको गेमिंग नहीं करनी है तो my personal favourite is MacBook. मैं हमेशा कोई भी जो मुझे मिलता है उन्हें सजेस्ट करता हूँ, ओनली वन रीज़न कि उनकी ड्यूरेबिलिटी काफ़ी अच्छी है, बैटरी लाइफ आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है और जब इस्तेमाल भी करोगे तो आपको बड़ा एक स्मूथ एक्सपीरियंस देंगे। अनटिल अनलेस आपको गेमिंग करनी है तो आप फिर बाकी ऑप्शंस भी चेक कर सकते हो, राइट। कुछ और ऐसे लैपटॉप्स भी हमने रखे हैं जिसके अंदर योगा ऑप्शन है या फिर आप उनके ऊपर लिख सकते हो, जस्ट उन बच्चों के लिए जिनका थोड़ा मन है कि भाई मैं अपने लैपटॉप के ऊपर हाथ से लिख पाऊँ पेन टैब वगैरह की मदद से या टच स्क्रीन से कर पाएँ। ये मेरी भी एक इच्छा हुआ करती थी, पर बाद में हमें समझ में आया कि लैपटॉप्स होते हैं मतलब टच स्क्रीन चाहे ना भी हो तो भी आपका बढ़िया काम करेंगे।
राइट क्योंकि वो उतने जितने आप फीचर्स बढ़ाते जाओगे उतनी उसकी ड्यूरेबिलिटी पे क्वेश्चन मार्क बढ़ता जाएगा कि कोई चीज़ ख़राब ना हो जाए। लैपटॉप के ऊपर कुछ गिर जाता है, सोते सोते बेड से नीचे गिर जाते हैं कभी कभी मतलब चार साल के दौरान तो ये सारी चीज़ें आएंगी सामने। नेक्स्ट है स्क्रीन साइज, इसको कोशिश करना कि जितना छोटा रहे तो उतना आपका वजन कम रहेगा और आराम से आप इसको कैरी ओवर कर पाओगे। तो लैपटॉप्स अंडर थर्टी थाउजेंड की बात कर लेते हैं। यहाँ पे हम आपके लिए तीन शेयर लेकर आए हैं और ये जो शेयर है हमारे, इन हमने कोशिश करी है इनकी स्क्रीन साइज छोटी रहे तो फोर्टीन इंचेस है। पहला हमारा है यार एसर वन फोर्टीन, चौदह इंच का आपको इसके अंदर डिस्प्ले मिल रहा होगा, राइजन थ्री प्रोसेसर है, आठ जी बी रैम मिल जाएगी जो कि आपको बढ़िया बात है। और सबसे अच्छी बात पाँच सौ बारह जी बी आपको एस एस डी मिल रही होगी, विच इज़ वेरी गुड. चार पाँच घंटे की बैटरी लाइफ आपकी यार यहाँ पर हो रही होगी और प्राइस भी अच्छा है, it is under thirty thousand. सारे जो पोर्ट्स हैं वो भी हमने बता दिया, टाइप सी पोर्ट और एच डी एम आई बच्चे काफ़ी आजकल देखते हैं, तो ये दोनों आपको मिलेगा। इसके साथ micro S D card reader भी है, तो फोन से आपको कोई चीज़ चेक वेक करनी है कार्ड निकाल के, तो वो चीज़ भी पॉसिबल हो पाएगी। सेकंड जो हमारा लैपटॉप है वो है वीवो बुक फोर्टीन। अब इसके अंदर यार आपको आठ G B RAM, two fifty six G B S S D, वही पाँच छः घंटे की बैटरी लाइफ, सारी मोर और लेस सेम चीज़ रहेंगी। थर्ड है हमारा एच पी का फिफ्टीन एस, इसके अंदर थोड़ी स्क्रीन साइज बढ़ गई है, साइज बड़ा है, राइजन थ्री प्रोसेसर आ गया है, आठ जी बी, पाँच सौ बारह G B S S D, which is good, चार पाँच घंटे की बैटरी लाइफ। अब हमेशा यार एक चीज़ का और ध्यान रखें, चाहे हम लैपटॉप की बात कर रहे हों, ठीक है, या हम बुक्स की बात कर रहे हो या हम कपड़ों की बात कर रहे हो, ये हमेशा शॉपिंग बेस्ट होती है अगर आप शॉप पे जाके इनको परचेज़ करें, क्योंकि काफ़ी बार ऑनलाइन में हमारा ये पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है कि आप जब ऑर्डर करते हो तो काफ़ी बार कुछ कहीं डिफेक्टेड प्रोडक्ट ना आ जाए। कम चांस होते हैं पर चांसेस होते हैं कि भाई थोड़ा सा डेंट वेंट लगा हुआ है, डिलीवरी में कुछ ऊपर नीचे हुआ, तो वहाँ पे आप परेशान ना हो। प्लस साथ में जब आप शॉप में जाके एक लैपटॉप को एकदम ऐसे ही उठा के देखोगे तो आपको बेटर एक पता चलेगा कि यार हाँ इसका वजन ऐसा है, इसके ऊपर मैं काम करना चाहता हूँ, बढ़िया है, पोर्ट्स ऐसे हैं, अच्छा लग रहा है, रिजिड बॉडी है, मेटल बॉडी है तो वो अच्छी आपकी चल रही होगी, राइट, प्लास्टिक बॉडी है, क्या है, आप उसका जो वेब कैम है वो ऑन द स्पॉट देख के उसकी क्वालिटी चेक कर सकते हो। तो हमेशा कोशिश करो कि एक शॉप के ऊपर जाके आप ये चीज़ें परचेज करें। ये मैंने एक स्वीट स्पॉट लिखा था, अगर आपके लैपटॉप में ये सारे स्पेक्स हैं तो अच्छा है, आठ G B RAM, Ryzen five अगर मिल पाए तो very good, I five eleven generation इस तरह की चीज़ मिल पाए तो बहुत ही बढ़िया। Storage two fifty six G B होनी चाहिए, सिक्स छः प्लस घंटे की बैटरी लाइफ। इसके लिए आपको थोड़े से ऊपर वाले ब्रैकेट इसके अंदर आना पड़ेगा। यहाँ पे अगर आप देखोगे आठ जी बी रैम है, वही एस एस डी आपको लगभग उतनी मिलेगी, बस प्रोसेसर आपके थोड़े से बेहतर हो गए हैं। जैसे आपको राइजन फाइव का एक ऑप्शन मिल गया, तो ये लेनोवो वी फिफ्टीन है, पंद्रह इंच का आपका लैपटॉप है, राइजन फाइव का आपको हेक्सा कोर प्रोसेसर मिल रहा है इसके अंदर, आठ जी बी रैम, एक्सपेंडेबल है, सोलह जी बी तक एक्सपैंड कर सकते हो। विंडोज़ लैपटॉप का ये भी अच्छा होता है कि जो आपकी रैम होती है उसको आप चाहो तो बाद में आफ्टर मार्केट जाके एक्सपैंड करा सकते हो, राइट। बैकलिट कीबोर्ड नहीं मिलेगा, बैकलिट कीबोर्ड इस रेंज के अंदर हमें वीवो बुक फिफ्टीन के अंदर मिला, जिसके अंदर बैकलिट कीबोर्ड भी है, आपकी एस एस डी भी पाँच सौ बारह जी बी है, ये भी एक अच्छा बाई है, बस साइज़ थोड़ा सा बढ़ गया है फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस, तो अगर आपके लिए वो इशू नहीं है तो ये तीनों लैपटॉप आपके लिए बढ़िया रहेंगे। पोर्ट्स वगैरह, लिंक्स वगैरह सारी हमने यहाँ पे दे रखी हैं। यहाँ पे एक और मेंशन मैं करना चाहूँगा, थोड़ा फोर्टी थाउजेंड से ऊपर है, बट this is Xiaomi का नोटबुक प्रो मैक्स, और ये मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। इसकी रेटिंग भी बहुत अच्छी है, अठारह सौ लोगों ने काफ़ी बढ़िया रेटिंग इसको दे रखी है। सिक्सटीन जी बी इसके अंदर रैम है, पाँच सौ बारह जी बी एस एस डी है, राइट, डिस्प्ले भी इसका अच्छा है और सारी बढ़िया चीज़ें लगी। फिंगरप्रिंट सेंसर भी इसके अंदर दे रखा है, अगर आपको वो चीज़ वो काफ़ी हेल्पफुल रहती है, आपको बार बार पासवर्ड नहीं डालना पड़ता है, तो ये मेरे को बढ़िया लगा, तो मैं सोचा आपको एक मैं चीज़ मेंशन कर दूँ शॉमी का। ये एक एक्स्ट्रा मेंशन है तो इसलिए मैं इसके बारे में ज़्यादा नहीं बताऊंगा, राइट, पर ऊपर का शॉमी मेरे को बेटर लगा।
नेक्स्ट है लैपटॉप अंडर फिफ्टी थाउज़ेंड का। ये एक ऐसा स्वीट स्पॉट है जहाँ पे आपको मोर और लेस सारे स्पेक्स अच्छे अच्छे ठीक ठाक मिल जाएँगे। तो यहाँ पे आपके जो डिस्प्ले साइज़ है, जैसे पहला है एचपी का फिफ्टीन एस तो fifteen point six inches Ryzen पाँच पाँच सौ बारह एस एस डी सोलह जी बी रैम ये बहुत ही प्यारी चीज़ हो गई यहाँ पे सिक्सटीन जी बी रैम के ऑप्शंस राइट नॉन एक्सपेंडेबल है, पर ठीक है, सोलह जी बी भी बढ़िया होती है, बैटरी पैक ठीक है। नेक्स्ट है हमारा एम एस आई का मॉडर्न फिफ्टीन ये भी इसके अंदर भी आपको सोलह जी बी रैम मिल रही है राइजन फाइव का प्रोसेसर मिल रहा है, पाँच सौ बारह जी बी एस एस डी है और बैकलिट कीबोर्ड है। तो ये सारे ऑप्शंस आपको देख रहे हो, बैकलिट भी मिल गए, सारी अच्छी चीज़ें मिल रही हैं, प्रोसेसर भी ठीक है, रैम भी ठीक है, सोलह जी बी मिल गई, तो ये एक बढ़िया प्राइस रेंज आ जाती है। यही फिर वीवो बुक सिक्सटीन एक्स है, इसके अंदर भी आपको रैम आठ जी बी है जो आप एक्सपैंड करा सकते हो और प्रोसेसर है वो राइजन फाइव का है, राइट, बैटरी लाइफ है वही चार से पाँच छः घंटे की इनकी दे रखी है। नेक्स्ट हम कैटेगरी में जाएँगे लैपटॉप अंडर सेवेंटी थाउजेंड में। यहाँ पे हमें एक ऑप्शन हमने कुछ योगा लैपटॉप्स के भी रखे हैं जस्ट उन बच्चों के लिए जो चाहते हैं कि हमारे लैपटॉप ऐसे हो जाएँ, राइट, जिसे हम उसको यूज़ कर पाएँ। तो ये देख लेना, ये है ना शॉप पे जाके देखना आपको उतना अच्छा लग रहा है क्या, क्योंकि यार बाहर से देखते हैं तब तो बड़ा मन करता है कि हाँ यार लैपटॉप है ना, ऐसे थ्री सिक्सटी डिग्री रोटेट में कुछ लिख पाऊँ, पर प्रैक्टिकली जाके आप देखो कि कितना आपको यूज़फुल हो पाता है, क्योंकि आपको एट the end रखना उसे किसी टेबल पे है, तो कीबोर्ड जब टेबल को फेस करेगा तो आपको यूँ नहीं लगना चाहिए कि यार स्क्रैच हो रहा है मेरा लैपटॉप अंदर की तरफ से, या ड्यूरेबिलिटी थोड़ा चेक कर लेना। तो डिस्प्ले साइज़ है 15.6 इंच का हमारा पवेलियन 15 एचपी का है और इसके अंदर आई फाइव हमारा प्रोसेसर है, सोलह जी बी रैम, पाँच सौ बारह। बैकलिट अब आपको सब में मिलेंगे, जैसी प्राइस बढ़ गया बैकलिट आपको सब में मिल रहा होगा। अराउंड सेवेंटी वन थाउजेंड इसका प्राइस यहाँ पे दे रखा है। सिमिलरली यहाँ पे डेल का है इंस्पायरन फाइव फोर वन जीरो, ठीक है, टू इन वन लैपटॉप कि भाई लिख भी सकते हो और लैपटॉप की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हो। इंटेल कोर का आई फाइव प्रोसेसर इलेवन जनरेशन, आठ G B RAM, expandable to thirty two G B, right, करा ही लेना, इतना महंगा आप लैपटॉप ले रहे हो तो इस पर एक्सपैंड, पाँच सौ बारह जी बी और पाँच छः घंटे की आपको बैटरी लाइफ मिल जाएगी। माइक्रो एस डी कार्ड वगैरह ये सारी चीज़ें मिलेंगी। लेनोवो का योगा सिक्स, जैसे नाम ही बता रहा है तो ये लोगो योगा <laughs> योगा लैपटॉप है। साइज़ छोटी है इसकी 14 इंच, तो आराम से आप इसको कैरी कर पाओगे। राइजन सेवन प्रोसेसर है तो प्रोसेसर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, सोलह जी बी रैम है, पाँच सौ बारह जी बी एस एस डी है, तो मतलब बढ़िया आपको आ, ये चीज़ है। ये देखो यार, अब थोड़े बहुत प्राइसेस है ना अप डाउन, जैसे मान लो ये जो शीट है ये दो तीन दिन से बन रही है, तो काफ़ियों में तो ऐसे हुआ कि जब तक तीसरे दिन तक पहुंची शीट तब तक <laughs> लैपटॉप का प्राइस ही ऊपर नीचे हो गया। तो तभी आपको दिख रहा होगा लैपटॉप अंडर सेवेंटी थाउजेंड में एक सेवेंटी फोर थाउजेंड का लैपटॉप पड़ा हुआ है, पर मार्जिन पे था तो हमने उस चीज़ को ऐड कर दिया। फिर लैपटॉप अबव सेवेंटी थाउजेंड में अगर आप आ जाते हो तो आ, सबसे ऊपर आएगा obviously MacBook Air M one, ठीक है। अब मैं जब ट्वेल्थ तक था ना, मेरे को मैकबुक से ऐसे बड़ा डर लगता था, पता नहीं कैसे होंगे, विंडोज़ से अलग सिस्टम होते होंगे। फिर पापा ने बिना पूछे मुझे ये चीज़ दिलवा दी थी। मैं भी बड़ा सरप्राइज़ हुआ कि भाई पापा के पास इतना कैसे आ, उन्होंने कर दिया। पर उस टाइम पचास पचपन हज़ार में एक अच्छी डील हमें वहाँ पे मिल गई थी उस टाइम। तो बढ़िया लैपटॉप्स होते हैं MacBook Air M one, right, thirteen point three inches के, हाईली पोर्टेबल होते हैं, ये एकदम सामने ही आपके जैसे पड़ा है, ठीक है। और एक नई एम वन चिप आई है और उससे भी नई अब एक एम टू चिप आई है। So we are I am personally using M one chip तो इनफैक्ट काफ़ी सारे और ऑफिस में भी लोग यूज़ करते हैं तो कोई हमें एज सच इशू नहीं आता। काफ़ी बढ़िया लैपटॉप बनाए गए और सबसे इसकी जो स्ट्रॉन्ग चीज़ मुझे लगती है वो ये कि प्रोसेसर बहुत ही पावरफुल है और साथ में जो बैटरी लाइफ है वो बहुत ही बड़ी है। जैसे आप यहाँ पे बैटरी बैकअप देखोगे तो ये अप टू एटीन आवर्स बोलते हैं, अठारह घंटे तो नहीं चलता है, पर ठीक है मतलब दस बारह घंटे तो आप अच्छे तरीके से यूज़ करोगे तब भी आपका चल जाता है। रैम आठ जी बी है और मुझे एक्सपैंड करने की ज़रूरत नहीं पड़ी अभी तक। हाँ पर आप चाहो, आपके पास पैसे हैं तो आप सोलह जी बी तक का करा सकते हो। Two fifty six G B S S D है, वर्क्स फॉर अस, ठीक है। और ये बैकलिट कीबोर्ड नो कैसे कर दिया, मेरे में तो चल रही है। <laughs> ठीक है। और ये सारे पोर्ट्स वगैरह इसके अंदर बता रखे हैं। काफ़ी बच्चों को मैकबुक इसलिए भी पसंद है क्योंकि इसका एक इकोसिस्टम अगर आपके पास है तो लैपटॉप से मोबाइल में चीज़ शेयर करना या फिर अपने लैपटॉप से किसी दोस्त के लैपटॉप में शेयर करना, मोबाइल में शेयर करना, चीज़ें बड़ी आसान होती हैं एयर ड्रॉप के माध्यम से। तो एयर ड्रॉप एक तरह से, अगर जिसे नहीं पता, एक तरह से आप ब्लूटूथ की तरह समझ लो, बस यहाँ पे दो दो तीन तीन जीबी की फाइल भी बड़ी स्पीड की तरह जाती हैं और आपका जो प्रोडक्टिविटी है वो काफ़ी इन्हांस होता है उस चीज़ से। हाँ, इसके कुछ नुकसान भी हैं। आपको पोर्ट सिर्फ टाइप सी पोर्ट्स मिलते हैं, वो भी सिर्फ दो। तो ऐसे में अगर आपको कोई पेन ड्राइव घुसानी है अलग पोर्ट टाइप की, या फिर आप चाहते हो कि भाई एस डी कार्ड घुस जाए, या आप चाहते हो एच डी एम आई मेरी इसके अंदर अटैच हो जाए, तो उसके लिए आपको एक्सटेंशंस और ख़रीदनी पड़ती हैं और सभी एक्सटेंशंस पाँच से दस हज़ार रुपये के बीच की आती हैं। तो वो एक एडेड एक्सपेंस इसके अंदर हो जाता है, राइट। तो वो एक पोर्ट्स के लेके चीज़ आपको ध्यान रखनी होती है। और एक और इसमें नुकसान ये है कि आपकी जो भी मान लो आपका हार्ड डिस्क होती है वो इस हिसाब से फॉर्मेटेड होनी चाहिए कि वो विंडोज़ में भी चल जाए और मैकबुक में भी चल जाए। मान लो आपका दोस्त आपको कोई हार्ड डिस्क देता है जो कि विंडोज़ के हिसाब से फॉर्मेटेड है, तो वो विंडो आप एप्पल के अंदर जैसे ही डालोगे तो वो आप सिर्फ देख पाओगे पर राइट नहीं कर पाओगे उसके, समझ में आ रही है? तो ये भी एक इशू कभी-कभी शुरुआत में हो जाता है। तो बाकी सारी चीज़ें ठीक हैं, गेमिंग नहीं कर पाओगे उतनी ज़्यादा आप इसके ऊपर। नेक्स्ट यार एम एस आई का है, ये अब थोड़े हैवी बड़े लैपटॉप आने लग गए हैं, 15.6 इंचेस के, 15.6 इंचेस के, आई फाइव प्रोसेसर है, आई सेवन प्रोसेसर है, सोलह सोलह जी बी रैम मिल जाएंगी। ग्राफिक कार्ड अब इसके अंदर इंपॉर्टेंट होते हैं, तो छः जी बी का आपको यार एनवीडिया का ग्राफिक कार्ड, इसमें चार जी बी का, और इसके अंदर एस एस डी भी डाल रखी है वन टेराबाइट की। अब जैसे ही गेम, गेमिंग लैपटॉप आ गए तो वहाँ पर यार अब थोड़ी सी आपको स्पेस ज़्यादा चाहिए कि भाई आप गेम को भी इंस्टॉल करके रखोगे तो वो one T B H D D वगैरह इस तरह की चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। प्राइसिंग भी आपको यहाँ पे दे रखी है। इसकी battery backup up to ten hours है। डेल का G one five double five double one एक बढ़िया लैपटॉप है, आई सेवन प्रोसेसर, सोलह जी बी रैम, सारी चीज़ें इसके अंदर अच्छी दे रखी हैं। सारे पोर्ट्स भी हैं जो कि आपके पास अच्छे से अवेलेबल हैं। लैपटॉप्स अंडर अबव सेवेंटी थाउजेंड यार एक बहुत ही बड़ी रेंज है और उसके अंदर कई सारे लैपटॉप्स थे, पर फिर भी हमने कोशिश करा एक और गेमिंग लैपटॉप को डालने के लिए। ये है यार आपका एसोस का T U F gaming A fifteen, पंद्रह पॉइंट छः इंच का, Ryzen nine octa core processor है इसके अंदर, सोलह जी बी रैम है, छः जी बी का ग्राफिक कार्ड है, पाँच सौ बारह G B S S D है, बैकलिट भी है, बैटरी बैकअप साढ़े चौदह घंटे का है, मतलब सब कुछ ही दे दिया। और प्राइसिंग है करीबन एक लाख रुपए की। ये जो पीछे मैकबुक है ये भी अब सेवेंटी फोर थाउजेंड नहीं एटी टू थाउजेंड रुपीज़ का यार फ्लिपकार्ट के ऊपर शो कर रहा है। शॉप के ऊपर अगर आप जाओगे तो आपको एक स्टूडेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, तो स्टूडेंट डिस्काउंट का फ़ायदा उठा लेना। साथ में कहीं पे आपको बीच बीच में ऑफर चलते हैं तो मैकबुक एयर के साथ एयरपॉड्स और फ्री में स्टूडेंट्स को मिल जाता है।
फिर ये मैकबुक का ही एम टू चिप वाला है मैकबुक एयर थोड़ा सा महंगा है, it's totally up to you आप खरीदना चाहते हो या नहीं। बैटरी लाइफ थोड़ी और बढ़ गई और बस एम टू चिप आ गई है इसके अंदर, और कोई ज़्यादा थोड़े बहुत और चेंजेस हैं बेजल्स वगैरह के, थोड़ा और हल्का है वजन में, चाहो तो आप इसको देख सकते हो। फिर थर्ड है एच पी का 16 बड़ा कॉम्प्लेक्स नाम N double zero five one A X, sixteen point one inches, थोड़ा लैपटॉप साइज में बड़ा है। Ryzen nine octa core processor है, बत्तीस जी बी रैम है इसके अंदर, आठ जी बी का ग्राफिक कार्ड है, एक टेराबाइट की एस एस डी है, बैकलिट है इसके अंदर, बैटरी बैकअप जो है भाई पचास परसेंट चार्ज हो जाता है ये सिर्फ तीस मिनट के अंदर, ये इसकी स्पेशलिटी है। और डेढ़ लाख का लैपटॉप है, तो यहाँ पे प्राइसिंग काफ़ी ज़्यादा चली गई है। बाकी सारी सुविधाएं भी आपको बहुत ज़्यादा दे दी हैं। टाइप सी पोर्ट भी मिल जाएगा आपको, टाइप ए पोर्ट भी मिल जाएगा, H D M I port भी मिल जाएगा, तो वो सारी चीज़ें भी इधर आपको दे रखी हैं। I hope यार ये वीडियो से आपको थोड़ा एक ब्रीफ आइडिया मिल गया होगा। ये जो सारी की सारी चीज़ें हमने नीचे दे रखी हैं। एक बात का हमेशा विशेष ध्यान रखना, आपका लैपटॉप का प्राइस क्या है, आपका फैमिली बैकग्राउंड क्या है, आपका बैंक बैलेंस क्या है एज अ स्टूडेंट, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितना बड़ा फोड़ने वाले हो अपने कॉलेज के चार से पाँच सालों के अंदर। वो टोटली डिपेंड करेगा कि इन चार से पांच सालों में कितना आप अपने ऊपर वर्क करते हो, आप अपनी कोर स्किल्स के ऊपर काम करते हो, आप अपनी सॉफ्ट स्किल्स जैसे कि पर्सनालिटी डेवलपमेंट, कम्युनिकेशन, इन सब के ऊपर काम करो। ये चार साल आपका एक प्लेग्राउंड है और इस प्लेग्राउंड के अंदर आपके जो फियर्स हैं, जो इनसिक्योरिटीज हैं कि यार मैं ये चीज़ नहीं कर पाता, इसमें मुझे डर लगता है, शर्म आती है, मैं इंग्लिश नहीं बोल पाता हूं, उसके ऊपर वर्क करना स्टार्ट करो। मैं कोडिंग में कमजोर हूं, उसके ऊपर वर्क करना स्टार्ट करो कि यार ये कमजोरी आज है पर आज से तीन सौ पैंसठ दिन बाद मैं एक बेहतर पोजीशन में होऊंगा, तब मैं सेम बहाना नहीं मार रहा हूं। उसके तीन सौ पैंसठ दिन बाद मैं सेम लेवल पे नहीं होऊंगा। कॉलेज के चार साल बाद जब बाहर निकलो तो एक अलग व्यक्ति निकलना चाहिए, राइट। तो इसी के साथ आज का ये समाप्त करते हैं। तब तक के लिए love you all, take care. और, और कुछ आपको जानना हो तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं। इनफैक्ट ये भी बताएं कौन से लैपटॉप्स हैं, डेफिनेटली कुछ ऐसे लैपटॉप्स बच गए होंगे जो हम कवर नहीं कर पाए होंगे, तो अगर ऐसा कुछ है तो वो भी आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, दूसरे बच्चों की हेल्प हो जाएगी। तब तक के लिए love you all, take care and see ya.